नमस्ते, मैं SK Sharma आपका स्वागत करता हूं और आज मैं हाजिर हूं आपके सामने बहुत ही संवेदनशील मुद्दा लेकर के, जो है Open Schools and कोचिंग्स। तो इस मुद्दे में अगर आप एक प्राइवेट स्कूल में टीचर हैं या कॉलेज में टीचर हैं या कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाते हैं या विद्यार्थी हैं, तो आपको ये पूरा वीडियो जरूर देखना चाहिए और इसको शेयर करना चाहिए ताकि ये आवाज़ सही लोगों तक पहुंचे। मार्केट्स आर ओपन, जैसे लॉकडाउन हटता है, जनता कर्फ्यू नाम दे दी, कुछ भी दे दी, लॉकडाउन ही रहता है वो। जैसे ही लॉकडाउन होता है तुरंत बाजार खुल जाते हैं। बाजार इसलिए खुल जाते हैं क्योंकि आपको चिंता है व्यापारियों की, सरकार को, माननीय लोगों को चिंता है व्यापारियों की कि व्यापारियों का रोजगार ठप पड़ा हुआ है, व्यापारी जो है भूखा मर रहा है। बहुत अच्छी बात है, आप चिंता करते हैं, करनी भी चाहिए। व्यापारी भी इंसान है, उसे भी व्यापार करने का पूरा हक है, ऐसा अवश्य होना चाहिए। व्यापारी को व्यापार करने की सुविधा दी जानी चाहिए, ये अच्छी बात है। मार्केट खुल गए। लिक्वर शॉप्स आर ओपन, दारू की दुकानें तो पिछले साल खतरनाक स्थिति थी कोरोना की, तब भी खोल दी थी, आपके अनुसार खतरनाक स्थिति थी। दारू की दुकानें खुल जाती हैं। आप ये मानते हैं कि जो व्यक्ति दारू पिएगा वो दारू पीने के बाद सोशल डिस्टेंस का पालन कर पाएगा। अगर आप ऐसा मानते हैं तो इससे बेहतरीन बात क्या हो सकती है? मतलब जो व्यक्ति दारू पीने जा रहा है, आपने कहा है कि वो टेक अवे है, मतलब वहाँ पे जाके नहीं पी सकता है। कुछ लोग तो होम डिलीवरी भी दे रहे हैं। तो आपको दारू पीने वाले लोगों की चिंता है क्योंकि इससे आपका रेवेन्यू जनरेट होता है, आपको इससे राजस्व की प्राप्ति होती है, हैं? और दूसरा आपको चिंता भी है कि लोग जो है अल्कोहल के कारण परेशान ना हो। बहुत बेहतरीन है, आप जो है लोगों की चिंता करते हैं। पॉलिटिकल रैलीज, मध्य प्रदेश में जब पूरे मध्य प्रदेश में लॉकडाउन लग गया था, 2021 की बात कर रहे हैं अप्रैल में, तब दमोह में उपचुनाव थे तो नेता लोग पॉलिटिकल रैलीज कर रहे थे। बंगाल में भी पॉलिटिकल रैलीज हो रही थी, राजनीतिक रैलीज हो रही थी। राजनीतिक रैली आप क्यों कर सकते हैं? क्योंकि आप भाई नेता हैं, आप सर्वोच्च शिखर पर बैठे हुए हैं, आप चीज़ों को अपने अनुसार मॉडिफाई कर सकते हैं। आप जिसमें आपका स्वार्थ नेता है, आपका फायदा है, उस चीज़ को आप कर सकते हैं। भाई आप बड़े हैं, भाई देवता का दर्जा है लोकतंत्र में, ऐसा बोलना है केवल आपको, आप जनसेवक हैं। वास्तव में जनसेवक नहीं होते नेता लोग, सभी जानते हैं, वो देवता सबसे ऊपर होते हैं नेता लोग। तो आप अपने हिसाब से जब चाहें खोल सकते हैं, चुनाव हुए हैं तो आप खोल सकते हैं, ठीक है, और रैलीज कर सकते हैं। जनता नहीं कर सकती, जनता का व्यापार ठप हो जाए, आप सर्वोपरि हैं। बहुत अच्छी बात है आप ऐसा कर पा रहे हैं क्योंकि आपको जो है शक्ति देता है यहाँ का जो सिस्टम है, जो तंत्र है, उसने आपको इतनी शक्ति दी है कि आप चीज़ों को अपने साथ मैनिपुलेट करें। अब कहें कि अभी हमने राजनीतिक उत्सवों पर पाबंदी लगा रखी है, अभी चुनाव नहीं है, आपकी मर्जी आएगी तो आप खोल दोगे, आपके सामने, क्योंकि आपको अपने लिए तो काम करना है। जनता के द्वारा जनता के लिए, जनता की सरकार नहीं है, जनता के द्वारा चुनी गई नेताओं की नेताओं के लिए सरकार है। ऐसा कहें तो ज़्यादा अच्छा है लोकतंत्र में, नेताओं की नेताओं के लिए सरकार है, जिसमें नेताओं की सहूलियत होती हो वो वाली सरकार है। गवर्नमेंट टीचर को फिक्र है नहीं, क्योंकि चाहे वो कॉलेज का हो, स्कूल का हो या यूनिवर्सिटी का हो, उसे तो नियमित हर महीने वेतन की प्राप्ति हो रही है। आप बात से को देख सकते हैं कि हमारी जो व्यवस्था है वो कितनी फैल हो चुकी है कि एक शिक्षक जो है स्कूल में सोना चाहता है, उसको चारपाई तक मुहैया नहीं कर पा रहे हैं। आप देखिए शिक्षक जो है उसको किस तरह से कुर्सी पर सोना पड़ रहा है सरकारी टीचर को। अब ये फोटोग्राफ कहाँ का लिया गया है, हम ऐसा नहीं कह रहे कि सारे सरकारी टीचर खराब हैं, बहुत सारे सरकारी टीचर, 99% से ज़्यादा सरकारी टीचर बहुत अच्छा काम करते हैं, बहुत मेहनत से काम करते हैं, बहुत अच्छे काम करते हैं, लेकिन इस तरह के लोग भी हैं। हर सिस्टम में ख़राब लोग होते हैं, वहाँ इस तरह के लोग भी हैं जो फोकट की Salary पा रहे हैं। Private teachers are suffering. Private teacher जो है काम करेगा तो उसको तनख्वाह मिलेगी, काम नहीं करेगा तो तनख्वाह नहीं मिलेगी। बहुत सारे प्राइवेट Schools जो है वो बंद के कगार पर पहुँच चुके हैं और जो चल भी रहे हैं उन्होंने ज़्यादातर टीचर को निकाल दिया है। क्यों निकाल दिया है कि उन्हें चार क्लास पढ़ाने के लिए चार मैथ के टीचर चाहिए थे, मैथमेटिक्स के या साइंस के। अब एक ही आदमी सारा ऑनलाइन क्लास में कर लेगा, तो बहुत सारे टीचर्स को निकाल दिया गया है, उनको नियमित रूप से Salary नहीं दी गई है, Salary में कटौती की गई है। तो Private Teachers जो है इस समय सबसे ज़्यादा बदहाल स्थिति में है, परिवार का भरण पोषण नहीं कर पा रहा है। एक एमएससी बीएड किया हुआ आदमी या एमए पढ़ा हुआ आदमी आज सब्जी बेचने पर मजबूर है, उसे शर्म भी लगती है। वो जा रहा है जब छोटा काम कर रहा है उसको शर्म भी लग रही है, भाई पढ़ा लिखा है तो उसके शिक्षा के हिसाब से उसका रोजगार करेगा तो संतुष्टि रहेगी। अब उसने पढ़ लिख करके आपके पास इतने पढ़े लिखे लोगों को देने के लिए रोजगार तो है नहीं सरकारी, तो वो प्राइवेट रोजगार कर रहा है। अब प्राइवेट रोजगार में आप बंद कर देते हो उसको, बंद क्यों कर, सारी चीज़ें खुलेंगी, आपको चिंता उसकी नहीं है। आप कहोगे हम बच्चों की सेहत की चिंता करते हैं इसलिए स्कूल नहीं खुल रहे, बहुत अच्छी बात है, बच्चों की सेहत की चिंता करते हो, कुछ चिंता पेरेंट्स को भी तो करने दो। आप ओपन कर दो, बाजार ओपन होता है, पेरेंट्स से पूछो, जिसकी मर्जी होगी वो भेजेगा, जिसकी मर्जी नहीं होगी वो नहीं भेजेगा। पेरेंट्स से ज़्यादा प्यार तो आप बच्चों से नहीं कर सकते हो, ये तो तय है। कम से कम आप आवासीय विद्यालयों को खोल दीजिए। जो आवासीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय है, उनका एक आइसोलेटेड कैंपस होता है। आइसोलेटेड कैंपस के अंदर जो भी बच्चा जाएगा वो बच्चा टेस्ट करा के जाए, वहाँ के प्रिंसिपल की जिम्मेदारी हो कि ये बच्चा टेस्ट करा के आया है, सारे टीचर टीका लगा के टेस्ट करा के जाएँ, वो खुल जाएगा, शैक्षणिक गतिविधि शुरू हो जाएंगी। रोजगार के अलावा शिक्षा का भी ह्रास हो रहा है। शिक्षा का इतना अवमूल्यन हुआ है दो साल के अंदर, जो बच्चे का घर पे रह करके बच्चा चिड़चिड़ा होता जा रहा है, बच्चे की जो सीखने की क्षमता है वो कम होती जा रही है, क्योंकि उसका स्क्रीन टाइम बहुत बढ़ गया है और हर बच्चे के पास स्क्रीन भी नहीं है। आपको लग रहा है कि ऑनलाइन माध्यम से शिक्षा हो पा रही है, नहीं हो पा रही है। सत्य तो ये नहीं हो पा रही है। रेसिडेंशियल स्कूल को खोल दीजिए। जो यूनिवर्सिटीज़ हैं बहुत सारी ऐसी हैं, जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो रेसिडेंशियल है, आवासीय हैं। तो यूनिवर्सिटी में तो ज़्यादातर बच्चे अठारह साल से ऊपर के पढ़ते हैं, उन बच्चों का टीकाकरण करवा करके वो यूनिवर्सिटी में आ सकते हैं, वैक्सीन लगवा करके आ सकते हैं या टेस्ट करा के आ सकते हैं। और उसे आपने बायो बबल में आईपीएल करा दिया तो बायो बबल में यूनिवर्सिटी को चलाइए ना, शैक्षणिक गतिविधि चलाइए। शिक्षा आपके अनुसार आधार है, सबके अनुसार शिक्षा आधार है किसी भी राष्ट्र का। और शिक्षा की जो है सबसे ज़्यादा बदतर स्थिति हो गई है पिछले दो साल के अंदर। एग्जाम हो नहीं रहे हैं, एग्जाम स्थगित होते जा रहे हैं क्योंकि आपको सेहत की चिंता है। बाकी जो उन बच्चों के पेरेंट्स हैं वो जब बाजार जाएंगे तो वो कोरोना लेके घर पे नहीं आ सकते, क्योंकि पेरेंट्स तो बाहर जाते नहीं हैं उनके। जिन जिन लोगों के बच्चे वो पेरेंट्स बाहर नहीं जाते हैं, आपको ऐसा लगता होगा भाई पेरेंट तो बाहर जा रहा है वो भी तो कोरोना लेके आ सकता है, बच्चा बाहर जा रहा है बच्चा भी लेके आ सकता है। क्या बच्चों की इम्यूनिटी कमजोर रहती है? बच्चे से आप सात साल के बच्चे को क्यों सोचते हो? अठारह साल से बड़ा बच्चा भी तो पढ़ता है भाई। अठारह साल से बड़ा बच्चा बाहर जा करके सब्जी बेच सकता है, अठारह साल से बड़ा बच्चा बाहर जाके दुकान चला सकता है, साड़ी के शोरूम पे काम कर सकता है, ग्रॉसरी स्टोर चला सकता है, लेकिन कॉलेज में नहीं जा सकता, यूनिवर्सिटी में नहीं जा सकता है। भाई कॉलेज में अगर आपको कॉलेज खोलनी है तो उसका एक तरीका ये है कि आप एक काम कर दीजिए कि आप कॉलेज को ओपन कर दीजिए। कॉलेज जैसे ही आप मार्केट खोलते हैं कॉलेज तुरंत खोलते हैं। वो कैसे खोलें आप कि एक दिन में चालीस परसेंट बच्चे आएंगे, बीस परसेंट बच्चे क्लास अटेंड करेंगे और बीस परसेंट बच्चे कैंपस में स्कैटर्ड रहेंगे, बिखरे हुए रहेंगे। कोई लाइब्रेरी में बैठा होगा, कोई लॉन में बैठा होगा, कोई रीडिंग रूम में बैठा होगा, कोई किसी लैब में बैठा होगा। मान लीजिए साठ के क्लास में से बारह बच्चे के लिए सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना क्लास में मुश्किल काम नहीं है। बाकी बारह बच्चे बिखरे हुए हैं, कहाँ पे बिखरे हुए हैं? कैंपस के अंदर बिखरे हुए हैं। जब वो कैंपस के अंदर बिखरे होंगे तो क्लास के पश्चात वो टीचर से वन वन मिलकर डाउट पूछ सकते हैं। तो जो फिजिकल लर्निंग है, जो ऑफलाइन लर्निंग है, उसका विकल्प नहीं ऑनलाइन लर्निंग। आपको ऐसा लगता है कि ऑनलाइन लर्निंग से, ऑनलाइन टीचिंग से काम चल पा रहा है, तो आप बड़ी बड़ी जो इंस्टीट्यूट्स हैं, किसी का नाम नहीं ले रहे हैं, बहुत सारी बड़ी इंस्टीट्यूट्स को ऑनलाइन आप भी देखते हैं, आप उनके लाइव क्लासेस को देखिए, उनके लाइव क्लासेस में कई बार अस्सी व्यू आते हैं। अस्सी व्यू का नहीं कि अस्सी लोग उसको अटेंड कर रहे हैं लगातार। और ऑनलाइन क्लासेस आपके घर में बच्चे होंगे तो बच्चे क्या करते हैं ऑनलाइन क्लास में, केवल टीचर का वीडियो ऑन कर लेते हैं, अपना वीडियो ऑफ कर देते हैं, माइक ऑफ कर देते हैं, उसके अलावा कुछ और चलाने लग जाते हैं, गेम खेलने लग जाते हैं मोबाइल में। तो शिक्षा व्यवस्था ध्वस्त है, टीचर कमा नहीं पा रहा है, टीचर बेरोजगार हो चुके हैं, बदहाल स्थिति में, परिवार का भरण पोषण नहीं कर पा रहे हैं, तंगहाल जीवन जी रहे हैं। दूसरों को प्रेरित करने वाला टीचर आज डिप्रेस्ड हो गया है, बच्चों को धीरज देने वाला टीचर के पास आज धीरज नहीं बचा हुआ है। आखिर वो क्या करे, बच्चों के को खाना खिला पाए, उनकी फीस भर पाए, किराया दे पाए, तो कम से कम जैसे ही आप जो है बाजार खोलते हैं आपको कॉलेज भी खोल देना चाहिए। कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में जो आप तो अज्यूम करते हैं बच्चे, आप छोटे बच्चों की तरफ ध्यान जाता है। कोचिंग इंस्टीट्यूट में जो यूपीएससी की तैयारी करते हैं वो बच्चे बड़े होते हैं, गेट की तैयारी करते हैं वो बच्चे बड़े होते हैं, एनडीए की डिफेंस की तैयारी करते हैं ये बच्चे अक्सर बड़े होते हैं। तो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में भी आप बीस परसेंट का नियम बना दीजिए कि बीस परसेंट बच्चे एक दिन में कोचिंग अटेंड कर पाएंगे, सोशल डिस्टेंसिंग आराम से मेंटेन हो जाएगी। जो कोचिंग टीचर है, ज़्यादातर कोचिंग टीचर आपको बड़े कोचिंग टीचर नजर आ सकते हैं, एलन जैसे। भाई सारे कोचिंग टीचर भारत में नब्बे पंचानवे परसेंट कोचिंग टीचर जो है वो छोटे कोचिंग टीचर्स हैं, एलन या फिटजी जैसे बड़े ब्रांड कम हैं। ठीक है, जो छोटा कोचिंग टीचर है वो पूरी तरह से खाली बैठा हुआ है इस समय, कुछ नहीं कर पा रहा है। वो ऑनलाइन माध्यम से कितने बच्चों से जुड़ पा रहे हैं, कितने बच्चों को फीस दे पा रहे हैं। तो भाई एक पढ़ा लिखा आदमी स्वरोजगार के माध्यम से अपने परिवार का भरण पोषण कर रहा था, वो अधिकार भी अभी वंचित है, वो असमंजस में, अंधकार में है। अगर इसी तरह शैक्षणिक संस्थानों की हालत रही तो जो योग्य लोग हैं हो सकता है वो अपना पैसा बदल लें। अपना पैसा बदलना, आप कहेंगे जब स्थिति सामने हुई तब लौट कर आ जाएंगे, नहीं है, वो दूसरे पैसे में चले गए, दूसरे व्यवसाय में चले गए, तो मुश्किल रहेगी। सीधी बात यह है कि coaching teacher, school teacher, private जो टीचर टीचर है उसकी स्थिति बहुत ख़राब हो चुकी है। शायद आपको नहीं दिखती हो, और आपको इसलिए भी नहीं दिखती है क्योंकि ये जो टीचर हैं ये संगठित नहीं है, ये संगठन नहीं है, ये जाति विशेष के होते हैं, धर्म विशेष के होते हैं। आपका वोट बैंक होते तो आपको बड़े अच्छे से नजर आते हैं, क्योंकि आपको वोट बैंक वाली चीज़ें बड़े आसानी से नजर आ जाती हैं। तो माननीय विधायक साहब, माननीय सांसद साहब, माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय प्रधानमंत्री जी, माननीय शिक्षा मंत्री जी, शैक्षणिक संस्थानों को बंद मत कीजिए। जब और बाजार खुल चुका है तो शैक्षणिक संस्थानों को भी खोलिए। छोटे बच्चों के लिए नहीं खोलना चाहते मत खोलिए, बड़े बच्चों के लिए तो खोलिए, कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ तो खोलिए, बड़ी कोचिंग तो खोलिए, कम से कम कुछ रोजगार का सृजन तो होगा। शिक्षा से जुड़े हुए दूसरे लोगों को भी रोजगार मिलता है, बस चलाने वाले, स्टेशनरी बेचने वाले, हॉस्टल चलाने वाले, मैस चलाने वाले लोगों, ऐसे कई एलाइड लोग हैं जो शिक्षा से रोजगार पाते हैं। तो आपसे हाथ जोड़ करके करबद्ध निवेदन है कि कम से कम बड़े शैक्षणिक संस्थानों को खोल दीजिए, ताकि ये जो Private Teachers संघर्ष कर रहा है उसका संघर्ष थोड़ा कम हो, उसके जीवन की गुणवत्ता में थोड़ा सुधार आए। पूरा बाजार खुलने पर इनको भी खोल दिया करो, थोड़ा शर्तों के साथ खोल दो, कैसे भी खोल दो, कम से कम इसको अपने परिवार के भरण पोषण करने का अवसर प्रदान कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सभी टीचर से निवेदन है कि वो इस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि माननीय लोगों के पास ये वीडियो पहुंचे। जय हिंद, जय भारत। एक बार पुनः धन्यवाद।